गालिब कमाल जी, कैसे हैं आप?
जनाब कैसे हैं जी आप सर? मैं ठीक-ठाक हूँ, ज़बरदस्त।
सर, मैं भी बड़ा ठीक सर। ये एक मिसोजिनिस्ट किस्म का आदमी तो है ही है, लेकिन ये इतना यानी टीवी पे बैठ के डायरेक्ट झूठ बोलता था। चले वीडियो शुरू करें फिर।
करें, करें, करें।
घरों के अंदर तो चले उसका तो लिबास से कोई ताल्लुक नहीं है, वो तो घरों के अंदर चार दीवारी में भी अगर औरतें सेफ नहीं, उधर भी उनको मारा धाड़ा जा रहा है, बाहर निकल के भी हरासमेंट के केसेस हो रहे हैं। और दूसरा ये कि ठीक है, do in Rome as Romans do, हम पाकिस्तान में रहते हैं, हमने वही पहनावा पहनना चाहिए जो हमारा कल्चर और वो करता है। मैं खुद दीर से हूँ, दीर में जब मैं जाती हूँ, मैं चादर ओढ़ के जाती हूँ, निकाब करके जाती हूँ। कैपिटल में जब मैं होती हूँ, मैं ट्रेनिंग कर रही होती हूँ, तो मुझे स्पोर्ट्स का यूनिफॉर्म पहनना पड़ता है। बट my question is, अगर कपड़ों से ही फर्क पड़ता है, जो मदरसे में इतने बच्चे बच्चियां हो रहे हैं वो तो पूरे कपड़े पहन के जाते हैं, उनके रेप हो रहे हैं। अभी खातून का जो है उनके महरम के साथ, उनके शौहर के साथ ढकी छुपी औरत थी, उनका पांच बंदों ने रेप किया है। अच्छा, फिर उधर हमारे कपड़ों वाला कॉन्सेप्ट कैसे वैलिड रहता है? जब कब्र में से मुर्दा निकाल के उनके साथ रेप किया जाता है तो क्या उधर भी महरम भेजो? वो तो बेचारी सर से पाँव तक कफन में कवर होती हैं। तो ये ये चीज़ें फिर क्वेश्चन मार्क बन के रह जाती है हमारे पॉइंट्स कि ये क्या ये हमारा ओवरऑल एक जो है कलेक्टिव माइंडसेट ये है।
बिल्कुल सही। कि बजाय इसके हम विक्टिम विक्टिम को इंसाफ दिलवाएं, हम उस पर खलील साहब ये बड़ा वेल।
हम्म।
तो इन्होंने बड़े अच्छे पॉइंट उठाए। इन्होंने कहा कि भाई एक तो बड़ा ये अच्छा आर्गुमेंट है कि भाई अगर कपड़े ही इतने इशू हैं, तो जो मदरसे में जो लड़के लड़कों के साथ होता है, अब लड़के भी <laughs> शलवार कमीज लड़के भी बच्चे जो है वो भी बुर्का पहनने लग जाए।
हाँ।
और और बहुत सारे वाकयात ऐसे होते हैं जो इन्होंने you know किसी भी अभी उसने खुद कोट किया कि मा, मामला यानी लोगों ने अच्छी जो बेचारी कंजर्वेटिव लोगों के घरों की औरतें होती हैं उनके साथ भी हम बड़ी ऐसी तस्वीरें देखी हुई हैं। एक वो मोटरसाइकिल पे लड़की बैठी हुई थी अपने बहन के साथ बुरके में, उसको लड़कों ने उठा के उसको पूरा तरीके से ग्रोप किया। तो ये तो एक फ्रस्ट्रेशन है, इसका ताल्लुक कपड़ों से नहीं, इसके मुआशरे की फ्रस्ट्रेशन से। आप क्या कहना चाहेंगे?
सर ये बात ही तो इनको समझ नहीं आती ना कि भाई वो जो बात कर रही है कि बुरके जो मदरसे में बच्चों के रेप होते हैं, वो तो बैठे भी मस्जिद में होते हैं और वो जो मर्द का पर्दा वाजिब है उन पे वो भी होता है, मगर क्यों बच्चों के रेप वो कर देते हैं उधर वहां पे? तो ये क्वेश्चन इस क्वेश्चन का मुल्ला के पास तो कोई जवाब नहीं है। और ये जो Khalil LOL Rahman कमर है, ये भी तो मुझे लगता है ये अ, ये भी शायद मुल्लों की मेंटालिटी के मुताबिक ही चलता है। यहाँ ये चाह रहा है कि उनकी करें, यहाँ ये इतना स्टूपिड है, यहाँ ये बहुत हद बहुत ज्यादा हिपोक्रेट है।
और ये और ये सही बात है, ये एक नंबर का पक्का हिपोक्रेट आदमी है। या तो हो ना, चलो अब जैसे फर्ज करें एक एग्जांपल लेते हैं, कोई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब है, उनका एक वर्ल्ड व्यू है, वो उस वर्ल्ड व्यू के साथ रहते हैं।
हुँ।
मेरा नहीं ख़्याल वो कभी अ, औरतों को जफ्फी डालेंगे या औरतों के गानों की बातें करेंगे या ठीक है, आप उससे डिसएग्री मैं obviously I disagree with that लेकिन वो उनका वर्ल्ड व्यू उस वर्ल्ड व्यू के साथ तो चल रहे हैं ना।
हुँ।
ये गाने भी बनाएगा, नंगी-नंगी बातें भी करेगा, इश्क मुआशके भी दिखाएगा, जफ्फियाँ भी डालेगा और एंड में दीन इस्लाम भी घुसेड़ देगा बीच में।
हाँ, हाँ।
यानी ऐसे और ये पाकिस्तान की मेजॉरिटी के लोग ऐसे वो जो नीचे जो लौंडे लपाड़े जो इस गालियाँ लिख रहे होते हैं, वो इन्हीं के चक्कर में लिख रहे होते हैं।
हुँ।
तो चलें इसकी इसकी भोंडी Bongi से भरपूर जवाबात इसके सुनते हैं और, और पीली शर्ट पहनी कितने गया तेरा सकाफत है? क्यों नहीं शलवार कमीज पहनी हुई इसने? <laughs>
वैलिड पॉइंट है ये डिबेट पिछले दस दिन से मैं सुन रहा हूँ कि हम नुक्स निकाल रहे हैं उस शख्स के साथ, उस औरत के साथ जिसके साथ जुल्म हो रहा है ना सर, कि कपड़े ठीक नहीं थे, वक्त ठीक नहीं था, रास्ता ठीक नहीं था। सर ये जो मैंने भी आपको कुछ न्यूज़ की कटिंग सुनाई अखबारों की, उसमें भी सर रेप औरतों के साथ हो रहा है, बच्चियों के साथ हो रहा है। तो कहीं ना कहीं सर मर्द ज़्यादा जालिम प्रेजेंट हो रहा है या अपने आप को जालिम साबित भी कर रहा है ना सर इस तरह के एक्ट करके।
मैं सबसे पहले तो समर साहबा को कहूँगा कि मैं भी उनमें से ही हूँ जो आपको कॉम्प्लीमेंट करता है जो आप साइकिलिंग कर रही हैं। दूसरी बात यह है कि I am in no competition because I don't believe competition in between women
अच्छा इस्लाम में साइकिलिंग औरतों के लिए जायज़ है वैसे? <laughs> जब जब दीन इस्लाम की जब ये बात करते हैं तो ये हिपोक्रेसी ना इन्होंने रला मिला इस्लाम बनाया हुआ अपना।
नहीं, नहीं सर, नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं। ऐसा नहीं हाँ।
इस्लाम में कहाँ है कि आप इस तरह साइकिल चलाएँ, औरत घर से बाहर निकले अकेली, ना महरम के बगैर।
हाँ। हाँ, बिल्कुल भी नहीं चला हाँ, साइकिल से वैसे भी पर्दा बकारा टूटने का अंदेशा रहता है, इसलिए बिल्कुल भी इजाज़त नहीं है, आपको पता है। हाँ।
<laughs> वर्जिनिटी भी लूज़ होती है ऑब्वियसली हाइमन भी ब्रेक ओके चले आगे चलते हैं।
हाँ, हाँ।
and man. तीसरी बात जो बड़ी अहम है, अगर आप ये अज्यूम कर लेंगी कि मर्द जब बात करे तो आपके साथ कंपटीशन में है, तो you are slightly mistaken.
उसने ये नहीं कहा कि वो देख रही है कंपटीशन, ये लोगों में बल्कि पूरी दुनिया में ऐसे है, हमने वेस्टर्न कंट्रीज़ में भी देखा है कि अगर कोई औरत बात करती है, अगर किसी और ये सिर्फ़ मर्द औरत के चक्कर में नहीं, हर चक्कर में है। जब वो सारे लोग कह देते हैं not hashtag not all Muslim, hashtag not all Hindus, hashtag not all men, तो ये कोई नहीं कहता कि सारे ही एक जैसे होते हैं।
hmm.
जब अगर बात करते हैं कि मर्द औरतों का रेप करते हैं तो इसका मतलब बाय डिफ़ॉल्ट ये नहीं होता कि सारे मर्द ऐसे हैं।
हाँ।
तो ये उसने बताया कि मर्द उसको ऐसे देखते हैं जैसे वो ये कंपटीशन चल रहा है। कभी औरत ने जिस तरह वो कई वो मीम चल रहे होते हैं, वो एक जुगत है बड़े मज़े की कि वो कहता है कि भाई औरत सब कुछ कर सकती है, तो औरत क्या बुनियान पहन के रक्षा धुला सकती है? <laughs> You know इस तरह के लोग। तो ये मुकाबलेबाजी मोस्टली ये भी मर्दों में ही होती है, लेकिन और ठीक है, औरतें जो मुकाबलेबाजी करना चाह रही हैं, वो एक इक्वालिटी के सेंस पे करना चाह रही हैं, जो जो एक इंटेलेक्चुअल वैसे आपको इधर-उधर के लोग तो मिल जाएँगे।
और धो सकती है, रक्शा क्यों नहीं धो सकती? बनियान पहन के धो सकती है। अब अब मसला ये है कि यूरोप में अमेरिका में रिक्शे चलते नहीं है।
पाकिस्तान में नहीं हो सकती।
रिक्शे नहीं चलते यूरोप अमेरिका में, वरना धो के रोज़ धो रही होती है उधर आपको नज़र आ जानी थी बड़ी वीडियो। ये ऐसे ही बेचारे के लिए मतलब मतलब फैंटेसीज़ ऊपर से ये पता नहीं कोई सेक्सी कार वॉशेज़ देखते रहते हैं इसलिए ये आते रहते हैं और क्या है बस ऐसा ही है।
हाँ, वो बड़ी कार वॉश <laughs> चलो इसकी आगे सुनते हैं।
आ, मैं एग्री करता हूँ, पार्टली ये ज़्यादा होता है, मर्द जो है उसमें ज़्यादा एलिमेंट है इस तरह की बेहूदगी और
अच्छा, इसने अभी भी ये ये नोट कीजिएगा इसने वर्ड जो भी कहा ना पार्टली ज़्यादा होता है। पार्टली का मतलब होता है थोड़ा-सा ज़्यादा होता है।
पार्टली एग्री करता हूँ कह रहा है।
हाँ, नहीं वो तो करता है लेकिन पार्टली जब ये लेकिन ये पूरा केस बनाएगा इसके ऊपर कि और अभी कैसा ज़बरदस्त स्ट्रॉ मैन और रेड हेरिंग बीच में फेंकेगा, पार्टली ज़्यादा होता है। अच्छा, यानी थोड़ा-सा ज़्यादा होता है। अच्छा चलो आगे देखते हैं। यानी थोड़ा-सा मर्द जो है ना ज़्यादा औरतों के साथ ज़्यादती करते हैं, थोड़ा-सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा-सा।
घटियापन का, लेकिन वो एक सर्टन नंबर ऑफ मैन है। मेरा ऑलवेज मेरा ये ओपिनियन रहा कि वो बचाने वाले भी मर्द होते हैं। आप जब पूरे मर्द फोक को जब गाली देते हैं या उसको कंट्रोवर्सी में डालते हैं तो आप देखिए कितने कितने लोगों उनकी भी तौहीन कर रहे होते हैं जो आपके लिए जान हथेली पर रख के उस वक्त लड़ने के लिए निकल आते हैं। आप समझिए, आप मुझे वो तूबा कह रही थी करिकुलम का, खुदा के वास्ते यार हमने क्या सारे करिकुलम बाहर से लेने? आप बैठकर ये नहीं सोचती कि कहीं हमारे यहाँ दीन से दूरी, समाजी नॉर्म नॉर्म से दूरी, वो हमें कहीं भटका रही है और हमें बाकायदा प्लान भटकाया जा रहा है।
ये जो कहते हैं मज़े से कि अम, क्या हमने करिकुलम उधर से लेना है, दीन से उठाना है नहीं है। भाई आप दीन को तो आप फॉलो करता ही नहीं है। ये एक मैं हदीस है आपके सामने वैसे ही रख दूँ कि रसूल अल्लाह ने फरमाया कि आ, मेरी मेरी को उम्मत जो है वो शराब पिएगी, एक दूसरे को उसको कहेगी कुछ और, जैसे विस्की ब्रांडी वगैरह, और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स उनके लिए लड़कियाँ गाने वाली गाया करेंगी, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हलाल होंगे। इसी तरह की एक और सही बुखारी की हदीस है, उसमें भी यही बताया हुआ कि अल्लाह मियाँ उनको तबाह बर्बाद करके बांदर और खंजीरों में बदल देगा, जो ऐसी कौम आएगी हमारी मेरी कौमों में से जो शराब भी पिएगी और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स जो है वो लॉफुल होंगे। तो इसकी तो पूरी इंडस्ट्री में म्यूजिक भी चलता है। ये अपनी मर्जी का इस्लाम इन्होंने रखा हुआ है, जहां पे जो इससे बड़े मजे से कहते दीन फैशनेबल बात है ना कि अगर हम दीन इस्लाम को फॉलो करें तो दुनिया में कोई चोरी नहीं होगी, कोई बच्चे के साथ ज्यादती नहीं होगी अगर हम दीन इस्लाम को फॉलो करें।
हुँ।
तो भाई आपकी जो जो रोजी रोटी आपने बनाई हुई है वो ऐसे ऐसे उड़ जाएगी दीन इस्लाम अगर हमने फॉलो किया।
ताकि हमारी औरत उठ के हमारे सामने खड़ी हो जाए, उसका नुकसान हो जाएगा। हम तमाम पढ़े लिखे लोग आपके एक एक राइट के लिए आपके साथ हैं।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
जो जो whatever you people are doing, मैं चाहता हूँ, मेरी जो आरजू है मेरे मुल्क की औरतें, लड़कियां, बच्चियां परिंदों की तरह उड़ा करें यार।
हाय हाय।
लेकिन खुदा के वास्ते अगर कोई चंद एलिमेंट बाई बाईस करोड़ में आप बाकी सारे मुल्कों के जो के जो सिविलाइज्ड मुल्क हैं उनके डाटा तो कलेक्ट कीजिए। ये अकेले इस मुल्क को क्यों बदनाम किया जा रहा है? हो रहे हैं हम सब
ये ये पहले इसने रेड हेरिंग मार दी कि बाकी के मुल्कों का डेटा कलेक्ट करें। भाई बाकी के दुनिया के नहीं, दुनिया नहीं, यानी ये कह रहा है कि आप सिर्फ पाकिस्तान को बदनाम ना करें, बाकियों को भी बदनाम करें।
हमें क्यों बदनाम कर रहा
जैसे बरतानिया वाले क्या जो वो जो उनके फेमिनिस्ट लोग हैं, क्या वो पाकिस्तान का नाम ले रहे होते हैं? वो अपने इंसान लोगों की बात कर रहे होते हैं ना। अमेरिका वाले अपने लोगों की बात कर रहे होते हैं ना। तो उसी तरह पाकिस्तान वाले पाकिस्तान की औरतों की बात करेंगे। ये क्या बात हुई? और ये बात पूरी दुनिया में पता है कि औरतों के खिलाफ ये जिनसी ज्यादतियां और जिनसी हरास हरासा जो किया जाता है वो औरतों के खिलाफ होता है। इसमें कोई ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। गोरों के मुल्कों में थोड़े वो आगे चलेंगे, थोड़ा कम होता है। ये मैं कम का इसलिए कहूंगा, ये जो आप जो स्टेटिस्टिक्स की ये बात कर रहे हैं, स्टेटिस्टिक्स होता है वहां पे फॉर एग्जांपल स्वीडन में अगर मियाँ बीवी आपस में प्यार मोहब्बत कर रहे हो और मर्द अपना कॉन्डम उतार दे तो उसको भी रेप के जुमरे में डाला जाता। तो उनकी जो डेफिनेशन है वो और है। यहाँ पे आपके मियाँ बीवी बीवी जा सकती है किसी मर्द के पास कहे कि मेरे ना मेरे हस्बैंड ने मेरे साथ रेप कर दिया, जिनसी ज्यादती कर दिया, वो पुलिस वाला कहेगा चल पा जाता तो वहां, लेकिन बाहर के मुल्कों में वो रजिस्टर भी होगा, लिखा भी जाएगा और आगे भी जाएगा।
है? हम्म।
लेकिन हैविंग सेड that उधर भी थोड़ा कम होता है। मैं ख्याल इमरान खान की स्टेटमेंट है कि जो हमारे पास रजिस्टर्ड केसेस है इससे चार गुना ज्यादा होते हैं रेप। तो तो ये जो इसने रेड हेरिंग मारा है, what अबाउटरी, क्लासिक what अबाउटरी कह दी कि भाई जो और होते हैं बाहर के मुल्क का उधर भी तो होता है, पाकिस्तान को अकेले क्यों बदनाम कर रहे हो?
हम्म।
यानी अगर इधर पाकिस्तान में कोई कत्ल होता है तो भाई बंदा कहे कि नहीं पाकिस्तान के कत्ल की बात ना करो, अमेरिका में जो कत्ल हो रहे हैं उनकी बात करो।
वो तो हमेशा ये करते हैं ना, जब भी क्राइम, अगर क्राइम और रेप की बात की जाए तो ये कहते हैं जी उधर ज्यादा होते हैं, हमारे यहाँ कम होते हैं। मसला यह है कि आपके यहाँ तो रिपोर्ट भी नहीं होते और वहां पे वाकई रेप की डेफिनेशन और ये बात। और दूसरी बात है क्राइम इंडेक्स अगर देखा जाए पाकिस्तान बहुत हाई है, बहुत ऊपर है दूसरी दुनिया से। नाइन्टी परसेंट तो क्राइम रिपोर्ट नहीं होता, ठीक है।
लेकिन वहां पे ये लोग कहते हैं कि वो क्राइम दूसरा है, चोरी चिकारी वाला, वो भी वो भी वो भी, भी बोंगी मारेगा। ये चेक करें जरा, आगे चलते हैं।
मगर अभी एक और भी तो बात सुने ना, वो भी
शर्मिंदा इस बात हम सब।
जी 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 बोले।
ये है कि पाकिस्तान में कई क्राइम रिपोर्ट होने के बावजूद भी पनिश नहीं होते, क्योंकि कसास आ जाता है बीच में, कत्ल में कसास दे देते हैं, रेप में इवन के कसास हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं, ये बहुत बड़ा एक इशू है।
अ, अभी अभी इसमें अ, हमने एक रिपोर्ट शेयर की थी जिसमें क्राइम इंडेक्स में, वर्ल्ड क्राइम इंडेक्स में पाकिस्तान में छठे के पांचवें नंबर पे था। अ, और और एक केस ऐसा था औरतों के हवाले से, मैं वो ढूंढ रहा हूँ स्टेटिस्टिक्स, सिर्फ पॉइंट थ्री परसेंट प्रोसिक्यूशन है रेट, सक्सेस रेट है जो अ, औरतों में
हम्म। पाकिस्तान पॉइंट थ्री परसेंट, थ्री परसेंट नहीं, पॉइंट थ्री परसेंट।
हाँ, point point three percent, three percent नहीं, पॉइंट थ्री, हाँ, पॉइंट थ्री सर।
0.3
ये देखें, ये लिखा हुआ है देर आर ये विकिपीडिया पे पड़ा हुआ है, इसका पूरा रेफरेंस इसकी पड़ी हुई है कि कहाँ से इंफॉर्मेशन आती है, आप उसको विकिपीडिया पे जाके देख सकते हैं कि 11 रेप केसेस होते हैं पाकिस्तान में हर रोज। तकरीबन 22,000 के करीब जो रिपोर्टेड केसेस हैं पुलिस में आखिरी छह सालों में हुए हैं, बाईस हजार, बाईस हजार, ये नंबर याद रखिएगा बाईस हजार का, ये रिपोर्टेड है official, according to official. However सिर्फ 77 सर, बाईस हजार में से सिर्फ 77 केसेस ऐसे हैं जिनको सजा मिली है, यानी point three percent of the total figure, सतहत्तर, सौ भी नहीं।
जिन्हें कन्विक्शन होती है।
<laughs> तो, तो ये लोग ड्रामेबाजी करते हो जी, बाकी को भी देखें।
तो वो ये जो जिन्होंने रेप किया सड़क के ऊपर, पूरी जनरल पब्लिक के हाथ में आ जाए ना तो वो जमीन पे गाड़ के मार दूं उसको। ये वो मर्द ही हैं जो इस बात पर आपके साथ आपकी पुश्त पर खड़े हैं। हुआ वाकया, वो एक वो भेड़िया लोग थे, वो इंतहाई एक सफ़ाक इंसानी दरिंदगी का मुजाहरा किया गया। लेकिन आप एक वाक़े को लेकर पूरे मुल्क को क्यों बदनाम कर रहे हो? या खुदा ना खास्ता है लाशऊरी तौर पर आपको नहीं लगता कि बदनामी हो रही है? अगर कहीं कब्र खोद के किसी के साथ ये ज्यादती की गई है तो वो कितने वाकयात हैं जिनको आपने लाद दिया सारे मर्दों के ऊपर।
नहीं Khalil साहब बड़ी कता कलामी की माजरत चाहूंगा सर।
और सुनिए सुनिए सुनिए, मैं लेकिन प्लीज इससे एहतियात।
तो जी मैं मैं ये मैं मैं ये कह रहा हूँ कि आप आपकी बात है तो मैं मैं भी डिनाई नहीं कर रहा, बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन किसी ना किसी को तो कसूरवार ठहराना पड़ेगा ना सर। हम ये तो नहीं कर, कह सकते कि हम सबको ही
अरे जिन्हों जिसने जिस औरत ने जुर्म किया है वो मुजरिम है, जिस मर्द ने जुर्म किया है वो मुजरिम है। अदनान, कसूरवार किसको नहीं ठहराना, जो जुर्म कर रहा है वो मुजरिम है, ये याद रखिए। अब आपको
तो ये आ, आपको मैं दिखाता हूँ इस वक्त यूरोप में जो सबसे कम, जिसका मगरबी दुनिया में जिसका सबसे कम कन्विक्शन रेट है, जिसके ऊपर बड़ी क्रिटिसिज्म हो रही है, वो यूके है। और यूके का देख लें 57.6% है, यानी कहां पॉइंट थ्री, कहां पे पॉइंट थ्री परसेंट और कहां पे फिफ्टी से।
हुँ, और पाकिस्तान का 0.03%
और ये भी हालांकि इसके ऊपर तनकीद होती है इनके ऊपर कि उधर भी उधर की औरतें लड़ रही हैं। Following this the Centre for Women's Justice on behalf of, और इसके ऊपर जो उधर की विमेन है वो वो पाकिस्तान की नहीं बात कर रही कि भाई पॉइंट थ्री परसेंट वहां पे हो रहा है, तो जाहिर बात है वो हर मुल्क के लोग अपनी बात करेंगे।
हाँ। हुँ।
यहाँ बात हो रही है डोमेस्टिक वायलेंस वायलेंस में ये म्यूचुअली होती है, दोनों तरफ से होती है, बोथ पार्टीज do. क्या आप मर्दों को बुलाइए ना।
अब देखें ये ये जो इसे सबसे बड़ी Bongi मारी है ना, इसके ऊपर होस्ट एंड में बेचारा अपना सर पकड़ लेगा, कहेगा यार ये ये हो क्या रहा है। <laughs> कहता है कहता है अभी पहले कहता है स्टेटिस्टिक्स निकालें, स्टेटिस्टिक्स।
ये दोनों तरफ से होता है।
अब इससे कोई पूछे किसी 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 स्टेटिस्टिशियन के बच्चे, कौन से स्टेटिस्टिक्स तेरे हथे चढ़े हैं जिसमें तूने देखा दोनों तरफ से होते हैं।
कौन से
मेरा ख्याल से इस पूरी सदी में 2021 में तक मेरा ख्याल इस, इन 21 सालों में मेरा ख्याल 100 भी इस तरह के वाकयात नहीं होंगे जिसमें औरतों ने मारा होगा। कोई ये कहने के लिए
वो वो तो माइनॉरिटी केस में होता भी होगा, ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल है, मगर मसला ये है कि मेजॉरिटी तो औरतों के साथ ही होगा ना।
ओवरवेलमिंग नहीं, सर जो इसने इक्वलाइज़ कर दिया ना, इसने इक्वलाइज़ कर दोनों तरफ होता है।
हाँ। हाँ, इक्वलाइज़ सही बात है। हाँ, दोनों तरफ होता
यानी ये क्या बात हुई दोनों यानी उसका कोई मुवाज़ना ही नहीं है सर। और किसी स्टैटिस्टिशियन के बच्चे अगर ये देखेगा तो इससे बंदा पूछे दिखाएँ ना कौन सी स्टैटिस्टिक्स हैं आपके पास जिसमें ये दोनों तरफ हो रहा है और हमें दिखाएँ कि यहाँ पे अभी जो मैंने आपके ग्यारह हजार बाईस हजार आपको बताए हैं कि सिर्फ छह आखिरी छह सालों में औरतों के साथ जिनसी ज्यादतियां हुई हैं। मुझे बाईस हजार के मुझे बाईस ऐसे केस किसे बता दे <laughs> जिनमें मर्दों के साथ जिनसी ज्यादती औरतों ने की हो या बाईस ऐसे केसेस हो जो औरतों ने पीटा हो मर्दों को। कुछ होते हैं
वो केस तो हैं वो सारे, वो केस है ज़रूर है। वो पर ये जो पोर्न मूवीज़ देख रहा है उनमें होते हैं वो सारे।
वो नहीं जो और और अगर और और सर वो जो कॉन्सेप्ट है ये हमने ये भी एक ना वाटर डाउन करने के लिए मुआशरे में ना ज्यादा बनाया हुआ है।
वो इधर नहीं होते।
ये ज्यादा बनाया हुआ है ताकि लोग इसको जरा हंसे हासे में डाल देते हैं।
हाँ।
जो जुगत मारते हैं ना कि बुढ़ी ਥੱਲੇ ਐ ਤੇ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ है, वो ਐ ਤੇ ਬੁੱਢੀ ਕੋਲੋਂ ਡੋਈ खा के आया है, यानी बीवी से मार खाता है। कोई मर्द नहीं खाता होता मार। यानी हाँ, हर मर्द को सुननी जरूर पड़ती है क्योंकि ये शायद एक कुदरती बात भी है कि औरत फिजिकली मर्द से ज्यादा ताकतवर नहीं, अगर पकड़ने अगर आपको मारने की कोशिश भी करेंगे तो आप पकड़ सकते हैं, उसको रोक सकते हैं।
हुँ।
ये एक नेचुरल लॉ है, इसमें हमें कोई मजाक कोई ज्यादा कॉमेडी करने की जरूरत नहीं कि हाँ भाई गालिब साहब ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਢੀ ਬੜਾ ਕੁੱਟਦੀ ਹੈ। <laughs> ऐसे ऐसे हो नहीं सकता आपको फैंटी लगाती हो, लेकिन ऐसे हो सकता है वो आपको आप लोगों की बहस होती हो तो वो आपके साथ उस, उतनी जबान में बोलती हो जिस तरह, और वो सबके साथ होता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन ये इक्वलाइज कर देना कि जी सारे मर्दों के साथ भी होता है, है साइंसदान।
उनसे पूछिए क्या उनके साथ डोमेस्टिक वायलेंस नहीं होती?
हाँ।
सब हो रहा है, अग्रीड।
अच्छा।
बट जो मुजरिम है उसको मुजरिम कहिए और मिलकर उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाते हैं। That's my point.
इससे तो सर मैं ये परसेप्शन ले सकता हूँ कि आप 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 ये बता रहे हैं कि इस मुल्क में मर्द और औरत दोनों ही मजलूम है।
I am done.
हम मेरा हम तो ये पॉइंट उठा रहे हैं कि औरत ज्यादा मजलूम है सर।
Of course मजलूम है। हमारे यहाँ सबसे बड़ा इशू ये है, अदनान सुनिए, हमारे यहाँ सबसे बड़ा इशू ये है कि हम अपने प्रॉब्लम्स को प्रॉपरली आइडेंटिफाई इसलिए नहीं कर पा रहे कि हमारे यहाँ कानून इक्वली और क्विकली प्रिवेल नहीं करता।
जी।
जब कानून इक्वली और क्विकली प्रिवेल करने लगेगा, जब सब लोगों को इंसाफ मिलने लगेगा इक्वली, तो हमें पता चलेगा कि असल प्रॉब्लम लाई कहाँ कर रहा है।
यानी ठीक है, ये बात ठीक है कि कानून प्रिवेल नहीं होता, उसमें हमेशा मजलूमियत में भी ना हायरार्की है। अभी वो जो मोटरवे में जो हुआ था जिनसी ज्यादती का जो केस, उनके तीन मुजरमान को मेरा ख्याल सजाए मौत सुना दी गई है।
हुँ। दोनों को सज़ाए मौत, दो को दोनों को सज़ा सुना दी।
हाँ, दोनों को सजाए मौत सुनाई गई है। तो उसमें पॉइंट ये उठाया जा रहा है कि जो इतनी हमने जो मैंने जाती तौर पे जो इतनी रिपोर्ट की है पिछले छह महीने में हिंदू लड़कियां अगवा होती हैं, उनके बड़ियों के साथ ज्यादतियां की गई, शादियां भी नहीं कई के साथ तो बॉदर किया किया, उनके साथ ज्यादतियां हुई हैं, तो उनमें से आज तक एक को भी कन्विक्ट कोई कन्विक्शन नहीं मिली। तो इसमें भी मजलूमियत है कि आपने रखा हुआ इंसाफ पहले मर्द, फिर मुसलमान मर्द, फिर मुसलमान औरत, फिर कोई दूसरा नॉन मुस्लिम मर्द, और फिर सबसे नीचे नॉन मुस्लिम औरत, और और ट्रांसजेंडर भी उसी तरह हायरार्की में बड़ा नीचे आते हैं।
नॉन मुस्लिम मर्द, नॉन मुस्लिम औरत। हाँ।
तो ये इन्होंने रखा और ये हमें पता है इस बात का, Khalil LOL Rahman साहब आपको इसमें इसको मडी करने की जरूरत नहीं, ये, ये बात हमें पता है। जो टॉपिक पे बात हो रही है कि औरतों के साथ जो जिनसी ज्यादतियां और हरासा किया जाता है उसको इक्वलाइज नहीं किया जा सकता मर्दों के साथ।
हुँ।
बजाय इसके कि पहली दौड़ ये होती कि हम मिलकर एक ऐसा हंगाम बपा करते जिसमें हम अपनी रियासत को मजबूर करते कि इंसाफ जो है सिर्फ एलीट क्लास के लिए मुख्तस मत कर दीजिए। ये जब हो जाता तो कौन है भैया, किसकी आरजू है कि हमारे यहाँ रिवायतें हैं, हमारे यहाँ समाज समाज है जो बेटियों को अपनी बेटियां, बहनों को अपनी बहनें समझता है। उसमें भेड़िया मर्द मौजूद हैं, उसमें भेड़िया औरतें भी मौजूद हैं। तो दोनों
अच्छा, फिर देखा, फिर इसने इक्वलाइज कर दिया, भेड़िया औरतें भी, यानी इस वक्त ऐसी औरतें बाहर फिर रही हैं।
हाँ।
<laughs> अभी ये रात के यहाँ पे बारह बजे हैं, इस वक्त मर्द तो फिर रहे होंगे <laughs> बाहर, लेकिन उतनी तादाद में नहीं जितनी पाकिस्तान में है, क्योंकि अभी भी यहाँ पे कोई गोरी औरत सड़क पे गुजर रही है, कोई कुछ भी नहीं करता।
हाँ। हाँ।
लेकिन नहीं हो, लेकिन उसमें भी होता है वायलेंस होता है औरतों का, लेकिन इस वक्त इसके मुताबिक मर्द भी बाहर भेड़िए फिर रहे हैं और इस वक्त औरतें भी फिर रही हैं जो इंतजार कर रही हैं किस तरह मेरे हत्थे Khalil LOL Rahman साहब चढ़े तो मैं इन, इनके साथ ना जिनसी ज्यादती करूंगी या इनके ना ज़दोकोब करूंगी।
और औरतें भी।
इस वाह क्या लॉजिक मारी है। <laughs> क्या कहना चाहिए।
ने मिलकर उनका कला कमा करना है और दोनों ही समहाउ the other इस समाज को नुकसान पहुंचा रहे हैं।
बिल्कुल सही है सर। सरमद साहबा, औरतें भी बराबर की कसूरवार हैं और ये बदनामी का बायस भी बन रही हैं। खलील साहब का ओपिनियन है, मतलब मेरा नहीं, मतलब
मैंने बिल्कुल नहीं कहा कि वो बराबर की कसूरवार हैं। आप don't
आए आए जैसे जैसे इसने पकड़ा है, जैसे इसने पकड़ा पागल हो गया। अब उसने भी वही इससे नतीजा अखज़ किया है जो अदनान हैदर होस्ट है, मैंने भी यही किया है, आपने भी यही किया है। अब यही बात हो रही है ना कि आप जब इससे बात कर रहे हैं तो आपने जब इक्वलाइज कर दिया है तो वही बात होगी ना। आप इसकी क्लैरिफिकेशन सुने, क्या क्लैरिफिकेशन इसकी तरफ से क्या आती है?
don't don't say such words.
नहीं तो सर फिर एक बात क्लियर कर दी ताकि मैं अगला सवाल फ्रेम कर सकूं कि इस माशरे में औरतें ज्यादा मजलूम हैं।
मैंने अर्ज किया, आप क्या बात कर रहे हैं? This you have got out of my discussion, you know. I don't understand how how you picked up this particular point that मैंने कहा कि दो, दोनों ही कसूरवार है।
नहीं सर, मेरा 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 सवाल
मैंने कहा जब औरत जुर्म करती है वो मुजरिम है, जब मर्द जुर्म करता है वो मुजरिम है। उन दोनों को पिन पॉइंट कीजिए। That's what
हाँ, बड़ी क्या सेंस मारी है उसने। जब औरत जुल्म करती है तो औरत को पिन पॉइंट करें, मर्द जुल्म करता है तो मर्द को पिन पॉइंट करें, कोई भेड़िया किसी भेड़ को खा जाता है तो भेड़िए को पिन पॉइंट करें, कोई बच्चा सड़क पे कोई बच्चा सड़क पे सूसू करता है तो उसको पिन पॉइंट करें, कोई किसी के मकान पे कब्जा कर लेता।
हाँ। हाँ, तो भेड़ किसी भेड़िए को खा जाती है तो।
ओ भाई ये तो अंडरस्टूड बात है ना, बात हो रही जिनसी ज्यादती की, हरासा करने की बात हो रही है, उसमें इसने दूसरी चीज को कैसे बीच में घुसेड़ दिया।
my point is.
नहीं सर, जो।
जो आज sir on on present situation Khalil भाई
I didn't say I am all with Samar उसके साथ ज्यादती हुई I should have not happened
Khalil भाई मतलब आज के सिनेरियो में तो औरत गैर महफूज है सर। मैं हरास नहीं हो रहा समर हरास हो रही है सोसाइटी में।
या
तो कहीं ना कहीं तो औरतें मजलूम हो गई ना सर।
और समर को बेचारी को गुस्सा जो चढ़ा हुआ है ना, इसके
कहीं ना कहीं औरतें हैं भैया मैं
समर समर कह रही कि ਚਵਲਾਂ ਮਾਰਨ ਡਿਆ <laughs> यानी बात हो रही है बात हो रही है औरतों को हरासा होने की वो टाके बंगाले मार रहा है वो क्या मुहावरा है सवाल गंदम जवाब चना।
हाँ।
उसका इससे क्या ताल्लुक है? <laughs> कि, कि भाई अब किसी कुत्ते ने बच्चे को काट लिया है अब उसके ऊपर वो देखे ना उसको कुत्ते को बुरा कहें।
हाँ।
<laughs> उसका उसका क्या ताल्लुक इससे?
मैं इकरार करता हूं मर्दों से ज्यादा हैं लेकिन मर्द भी हैं। आपको सियालकोट का वाकया याद नहीं जहां दो भाइयों को मारकर लाशें उनकी ट्रैक्टर ट्रॉली के पीछे घसीटी गई थी? उनके लिए क्या किया गया कौन उठा उनके लिए?
तो, तो उनके साथ
हाँ क्या वो सियालकोट का क्या वाकया है? मुझे नहीं याद।
तो वो सियालकोट में जो दो मूवी मुनीब और मुगीस भाई थे दोनों को जिन पे डाकू कहने का और मार दिया था उनको, काफी पुराना वाकया है, तकरीबन शायद आज से कोई छह सात साल पुराना वाकया है।
नहीं तो उसका जिनसी से कोई ताल्लुक नहीं है।
तो वो अब ये उसको इधर इसको इधर इक्वेट कर रहा है, इसका इसका ताल्लुक क्या बीच कि मर्दों को जुल्म होता है, हैं?
एग्जैक्टली यानी इसके ऊपर इसके ऊपर ये कह दो कि वो बच्चे के ऊपर वो एक मुझे याद है कराची में एक अस्पताल में इमरान खान ने बड़ा शोशा उठा दिया था कि एक बच्चे को चूहे ने काट लिया अस्पताल में तो वो शुगल लगा रहा था पीपल्स पार्टी की हुकूमत का कि देखो यहाँ तो वो भी कह दो जी यहाँ पे तो जी जिनसी ज्यादती की बात हो रही है औरतों के हकूक की तो वहां पे कहते वो देखे तो चूहे ने काट लिया एक बच्चे को <laughs> या फलाने बंदे का कत्ल हो गया या फलाने भाई उसका इससे क्या ताल्लुक है?
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ, हाँ।
मर्द भी हो रहे किसने कहा कि पाकिस्तान में कत्ल नहीं होते? किसने कहा कि पाकिस्तान में लौंडेबाजियां नहीं होती?
मॉब लिंचिंग नहीं होती, हाँ। मॉब लिंचिंग को ये सेक्सुअल हरासमेंट और रेप से इक्वेट कर रहा है।
जो
देखें मतलब कितना कितना मतलब इसको कोई शर्म भी जो है ना, जरा भी जिसको कहते हैं ना कि शर्म का मासा, वो भी इस बंदे में है। ठीक है, हाँ। हाँ।
तो ये ऐसे सारे वाकयात हो रहे हैं इस माशरे में इंसाफ नहीं मिल रहा। मैं I am all with my those women जिनके साथ हरासमेंट हो रही है ज्यादती हो रही है।
लेकिन सर एक चीज एक चीज ऐड करना चाहूँ।
I am ready to fight for them you know but आइए हमारे साथ मिल
ऐसे ऐसे बंदे के साथ भाई आपकी किसी को सपोर्ट नहीं चाहिए जहां पे वहां पे कोई मीटिंग हो रही हो फर्ज करें कोई मीटिंग हो रही हो वो औरतें कह रही हो इस हफ्ते यहाँ पे आ, हमारे पास रिपोर्ट आई है कि एक हजार औरतों के साथ जिनसी ज्यादती हुई है पूरे पाकिस्तान में तो ये बीच में अकेला उठ के कहेगा वो गुजरांवाला में भी ना एक लड़के का कत्ल हो गया तो उसके ऊपर भी बात करें वो, वो सारी औरतें इसकी तरफ मुंह उठा के देख रही होंगी।
हाँ। हाँ। नहीं नहीं, ये पता क्या मिसाल देगा, ये देगा कि वो खादिम हुसैन रिजवी भी मर गया यार, वो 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 मिसाल देगा, वो मिसाल देगा।
हाँ। <laughs> नहीं वो उसके पीछे शायद उसको भी किसी ने ये, ये क्या है?
हाँ, उसे मार दिया यार।
तो ये हीरो इसको हीरो बनने इसकी सबसे बड़ी शॉर्ट टू फेम जो थी इसने जो मारवी सरमद के साथ बदतमीजी की और ये पूतर गया उसके बाद।
<laughs> ये
तो इसने इसकी वो आइडेंटिटी बन गई है।
हाँ।
इसीलिए जब औरतों का कोई मसला हो, उन्होंने टीवी वालों ने भी कोई देख रहा हो ना कि कोई ज़रा चुटकुल कोई लाए मिर्च मसाले वाला आदमी, तो ये इसकी पोपट की शक्ल उन्हें नज़र आ जाती है कि इसको पोपट साहब को बुलाते हैं। लेकिन एंड में जो इस लड़के का रिएक्शन है ना, वो बड़ा देखने वाला है। सर अभी चेक कीजिएगा।
के ऐसे घिनौने मुजरिमीन के खिलाफ भी लड़ी
सर एक चीज यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, सियालकोट में जो हुआ किया तो मर्दों ने ही ना सर, औरतों ने तो नहीं उठ के कर दिया।
हाँ।
हाँ।
है। एक बात मैं अर्ज करूं, आप आप जरा पढ़ लिखाइए, आपको पता चलेगा there is no murder in on earth जिसके पीछे एक औरत नहीं होती।
जी जी सर,
ये किधर ये क्या खाता है?
और ये किसी अच्छा इसका रेफरेंस इसके पास खुद भी नहीं है। ये एक ना एक बंदे ने इस ये अभी अभी बोंग अभी अभी अच्छा अब आगे से अगले को पढ़, अनपढ़ कह रहा है। अभी उसके ऊपर कह <laughs> अभी उसको कहेगा कि आप जरा पढ़ लिख लें और वो अच्छा चले उसमें भी कोई इसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन चलो अभी आगे आगे देखें ये अभी आगे इसकी Bongi क्या मारेगा, चेक करें जरा, Bongi चेक करें।
मतलब मैं एक ब्रेक ले लेता हूँ,
ये जिनके जिनकी जिनकी किताबें पढ़ के आप आप पढ़े लिखे कहलाते हैं ना, ये उनका ही कहना है।
वो बेचारा।
अच्छा किस ये किसका कहना है सर?
दोबारा दोबारा सुनाएँ दोबारा सुनाएँ दोबारा सुनाएँ ज़रा एक सेकंड <laughs> क्या इन्होंने अभी कहा?
सर सर एंड में दोबारा।
आपको पता चलेगा there is no murder in on earth जिसके पीछे एक औरत नहीं होती।
मतलब मैं एक ब्रेक ले लेता हूँ, एक
ये जिनके जिनकी जिनकी किताबें पढ़ के आप आप पढ़े लिखे कहलाते हैं ना, ये उनका ही कहना है।
देख ले ले।
अच्छा यार इसीलिए यानी इतना बगैरत है ये, यानी सर इतना बगैरत है ये Khalil LOL Rahman, इसका नाम वाकई Khalil LOL Rahman ही होना चाहिए। यानी अब जो मर्द मर्द का कत्ल करते हैं उसमें भी इसने औरत घुसेड़ दी है, उसमें भी इसने औरत को पेल दिया है।
औरत को
तो ये आदमी है इतना घटिया आदमी, वो बंदा बेचारा, मुझे वैसे खुशी हुई कि वो लड़का अदनान जो है वो कितना अच्छा, और ये सारों के साथ ही सर ऐसा है। मैंने जब ये देखा मैं कहा, यार अब ये एक बंदे ने ना इसी तरह के एक बंदे ने उसने जुगत में ऐसी कह दी, उसने चलो कॉमेडी में एक बंदे ने बात की थी, उसके पीछे एक फेमिनिस्ट खातून पड़ गई और सही पड़ी वैसे एक लिहाज से, क्योंकि ये हमें केयरफुल होकर बात करना पड़ेगा क्योंकि ये टैबूज जो हैं ये डेवलप हो जाते हैं, साइकी के अंदर बैठ जाते हैं।
हाँ।
जैसे हम मजाकिया कह देते हैं ना, वो बुढ़ी को मार खा के आया, हालांकि किसी भी कोई बीवी नहीं, मैंने आपको जैसे बताया पीटती, उसने कहा कि, अ, उसने ये कह दिया कि हर जंग के पीछे औरत होती है, यानी एक इनसे हेलन ऑफ ट्रॉय के अलावा कोई इनसे जंग पूछ रहा ना किसके पीछे औरत थी, कोई नहीं इनको पता होगा, बस इन्होंने हेलन ऑफ ट्रॉय सुन लिया।
वो एक ये ये वो देसी ये वो देसी सेइंग है ना कि हर लड़ाई के पीछे ज़न ज़र और ज़मीन। मेरे ख़्याल ये हदीस कुछ हदीसों से भी ये डिराइव होती है, मुझे सही पता नहीं है।
तो रसूल खुद जो कह गया कि ह- मैं तुम्हारे पास जो है वो फितना छोड़ गया हूँ औरत का, ठीक है?
हाँ। हाँ। तो तो ये अ
तो ज़ैनब ज़ैनब रेप केस के पीछे कौन-सी औरत थी सर बताएँ ना ज़रा मुझे? वो तो बच्ची थी।
नहीं वो किसी और नहीं वो बाकी किसी उसकी बीवी ने मैं आपको बताता हूँ, उसकी बीवी ने जो वो कात जो था, जो मुजरिम था, उसकी बीवी ने उसके साथ उस दिन डिंग-डोंग करने से इनकार कर दिया होगा, तो उसने जाके फ्रस्ट्रेशन निकाल दी। तो देखें ये औरत का कसूर है, ये उसकी बीवी का कसूर है सर।
हाँ, हाँ औरत नहीं ख़ैर वैसे वो शादीशुदा नहीं था, उसकी माँ का कसूर होगा कि उसने उसकी शादी नहीं कराई थी, फिर मौलवी ये कहेगा एंड
आपको हाँ, उसकी माँ हाँ, एक्ज़ैक्टली उसकी माँ का कसूर होगा और ये ल ल
और उसकी माँ का ज़ैनब की माँ का कसूर था कि वो बच्चे छोड़ के हज करने चली गई थी, ठीक है?
हाँ, एक्ज़ैक्टली।
मतलब हर तरह से इस तरह के लोग तो यही सोचते हैं ना, असल में तो ये रसूल की बातों से निकली है ना, जहाँ पे वो कहता है कि सबसे बड़ा फ़ितना तुम्हारे पास मैं औरत का छोड़ के जा रहा हूँ। तो फिर ज़ाहिर-सी बात है कि ब बात वहाँ से निकलती है इस तरह।
ये ऐसी बोंगियाँ यानी इनकी फिर ये कहता है कि औरतें हमसे बात करें, हम इनके साथ खड़े खड़े हैं। जैसे मैंने आपको बताया वो मीटिंग हो रही होगी ना उसमें यही यही कह देगा, देखें ये जो उस मर्द ने रेप किया ना इसके पीछे भी कोई औरत होगी।
हाँ।
मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।